अध्याय दस हे भाईयों, मैं नहीं चाहता कि तुम इस बात से अग्यात रहो कि हमारे सब बापदादे बादल के नीचे थे और सब के सब समुद्र के बीच से पार हो गए सब ने बादल में और समुद्र में मूसा का बप्तिस्मा लिया सब ने एक ही आत्मिक भूजन किया, सब ने एक ही आत्मिक चल पिया क्योंकि वे उस आत्मिक चटान से पीते थे, चोन के साथ साथ चलती थी और वो चटान मसीही था, परंतु परमेश्वर उन में के बहुत थेरों से प्रसन्न ना हुआ इसलिए वे जंगल में ठेर हो गए ये बातें हमारे लिए द्रिश्टान्त ठेरी, कि जैसे उन्होंने लालच किया वैसे हम बुरी वस्तुओं का लालच ना करें और ना तुम मूरत पूजने वाले बनो, जैसे कि उनमें से कितने बन गए थे जैसा लिखा है कि लोग खाने पीने बैठे और खेलने कूदने उठे ना हम व्यभिचार करें जैसा उनमें से कितनों ने किया और एक दिन में तैईस हजार मर गए ना हम प्रभू को पर खें जैसा उनमें से कितनों ने किया और सापों के द्वारा नाश किये गए ना तुम कुर्कुडाओ जिस रीती से उन में से कितने कुर्कुडाए और नाश करने वाले के द्वारा नाश किये गए ये सब बातें जो उन पर पड़ी द्रिश्टांत की रीती पर थी और वे हमारी चेतावने के लिए जो जगत के अंतिम समय में रहते हैं लिखी कई है इसलिए जो समस्ता है कि मैं स्थिर हूँ वो चोकस रहे कि कहीं गिर ना पड़े तुम किसी ऐसी परीक्षा में नहीं पड़े जो मनुष्य के सहने से पाहर है परमेश्वर सच्चा है वो तुम्हें सामर्ज से बाहर परीक्षा में न पड़ने देगा वरन परीक्षा के साथ निकास भी करेगा कि तुम सह सको इस कारण हे मेरे प्यारों मूर्ती पूजा से बचे रहूँ मैं बुद्ध हिमान जान कर तुम से कहता हूँ जो मैं कहता हूँ उसे तुम पर्खो वो धन्यवाद का कटोरा जिस पर हम धन्यवाद करते हैं क्या मसीह के लोहु की सह भागिता नहीं वो रोटी जिसे हम तोड़ते हैं क्या वो मसीह की दे की सह भागिता नहीं इसलिए कि एक ही रोटी है सो हम भी जो बहुत हैं एक दे हैं क्योंकि हम सब उसी एक रोटी में भागी होते हैं जो शरीर के भाव से इसराइली हैं उनको देखो क्या बलिदानों के खाने वाले वेदी के सहभागी नहीं? फिर मैं क्या कहता हूँ? क्या ये कि मूरत का बलिदान कुछ है या मूरत कुछ है? नहीं, वरन ये कि अन्य जाती जो बलिदान करते हैं, वे परमेश्वर के लिए नहीं, परन्तु दुष्टात्माओं के लिए वलिदान करते हैं, मैं नहीं चाहता कि तुम दुष्टात्माओं के सहभागी हो, तुम प्रभू के कटोरे और दुष्टात्माओं के कटोरे दोनों मेश से नहीं पी सकते, तुम प्रभु की मेज और दुष्टात्मों की मेज दोनों के साज ही नहीं हो सकते। क्या हम प्रभु को रिष्ट दिलाते हैं? क्या हम उससे शक्तिमान हैं? सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब लाभ की नहीं. सब वस्तुएं मेरे लिए उचित्तों हैं, परन्तु सब वस्तुओं से उन्नती नहीं. कोई अपनी ही भलाई को न ढूंडे, परन औरों की. जो कुछ कसाईयों के हाँ बिकता है, वो खाओ. और विव और तुम जाना चाहूं, तो जो कुछ तुम्हारे सामने रखा जाए वही खाओ, और विवेक के कारण कुछ ना पूछू। परन्तु यदि कोई तुम से कहे ये तो मूरत की बली की हुई वस्तु है, तो उसी बताने वाले के कारण और विवेक के कारण ना खाओ। मेरा मतलब तेरा विवेक नहीं, परंतुस दूसरे का, भला मेरी स्वतंत्रता दूसरे के विचार से क्यों पर्खी जाए? यदि मैं धन्यवाद करके साजी होता हूं, तो जिस पर मैं धन्यवाद करता हूं, उसके कारण मेरी बदनामी क्यों होती है? सो तुम चाहे खाओ, चाहे पीओ, चाहे जो कुछ करो, सब कुछ परमेश्वर की महिमा के लिए करो, तुम ना यहूदियों, ना युनानियों, और ना परमेश्वर की कलिसिया के लिए ठोकर के कारण बनो, जैसा मैं भी सब बातों में सब को प्रसन रखता हूं और अपना न चलिए है।